Welcome to sci must know. हर बार मैं आपके सामने एक ऐसी वीडियोस लेके आता हूँ जो कि हमें सरप्राइज़ कर देती है कि ये अगर हो रहा है तो कैसे हो रहा है। जैसे लास्ट टाइम मेरी स्लिंकी वाली वीडियो थी या फिर वाइन ग्लास वाली, और जिसमें मेरा कोन ऊपर की ओर चढ़ रहा था। तो सारी वीडियोस ऐसी होती है जो कि हमें अचानक से अचंभे में डाल देती है यार ये कैसे हो रहा है। तो वैसे ही एक वीडियो आज भी लाया हूँ जिसमें कि हमारे पास एक स्क्वायर शेप है, उसकी वीडियो है ये, square puzzle बोलते हैं इसे। हम्म, तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए पहले ये experiment को देख लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं कि ये होता कैसे है। ठीक है, तो ये जो आपको दिख रहा है, मुझे तो नहीं दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो इसमें क्या है, हमने पहले इसमें एक फ्रेम तैयार किया है, जो आपको रेड कलर से दिख रहा है वो साइड में एक फ्रेम है। तो उस फ्रेम के अंदर मैंने एक स्क्वायर शीट को काट के रखा हुआ है, जिसमें कि चार पीस तो सेम कलर के हैं और एक जो सेंटर में है वो दूसरे रंग का है, जिसने कि उस पूरे के पूरे फ्रेम को भरा हुआ है। उसका जो area है वो पूरा का पूरा कवर्ड है। लेकिन अब क्या मैं ऐसा इसमें करता हूँ कि मैंने क्या किया, उसके जो पार्ट्स थे उनको सेपरेट किया। सेपरेट करने के बाद जो उसमें रेड वाला पार्ट था उसको मैंने बाहर किया और जो बाकी उसके पार्ट्स हैं उनको मैंने 180 डिग्री रोटेट किया। एक दो तीन चार, उसके चारों के चारों पार्ट्स को मैंने 180 डिग्री रोटेट किया। रोटेशन के बाद जब मैं उन्हें वापस लेके आता हूँ अपनी जगह पे, तो मैं ये देखता हूँ यार कि वो जो रेड वाला पार्ट था सेंटर में, जो स्क्वायर था, छोटा स्क्वायर, अब वो नहीं लग रहा है, उसके बिना भी वो, वो पूरा का पूरा भर जा रहा है। तो ऐसा कैसे हो रहा है कि जो सेम फ्रेम है, एक में तो वो स्क्वायर, छोटा वाला स्क्वायर का यूज़ हो रहा है, लेकिन दूसरे केस में जब मैं उसे रोटेट कर दे रहा हूँ तो वो उन चारों से ही भर जा रहा है। ये काफ़ी ज़्यादा अचंभे वाली बात है क्योंकि फ्रेम तो सेम है। जो छोटा स्क्वायर है उसका भी कुछ ना कुछ area है, बाकी के जो चार पार्ट्स हैं उनका भी कुछ ना कुछ area है। अगर मैं टोटल सम करूं तो वो बाद वाले केस से ज़्यादा ही आएगा, जाहिर सी बात है। जो चार पीसेस हैं मेरे पास, उनका क्या हो रहा है, जब मैं उसको रख रहा हूँ तो भी वो कवर हो रहा है, लेकिन जब मैं उन्हें 180 डिग्री रोटेट करके रख रहा हूँ तो भी वो फिट हो रहे हैं। तो इसके पीछे का रीज़न जान लेते हैं। रीज़न क्या है, जब मेरे पास स्टार्टिंग में जो फ्रेम था उसमें मेरा जो रेड स्क्वायर था वो भी उसमें जुड़ा हुआ था सेंटर में। मैंने क्या किया, मैंने सबको सेपरेट किया, उनको रोटेट किया 180 डिग्री, उसके बाद मैंने उनको दोबारा अपनी जगह पे रखा तो वो बिना उस रेड स्क्वायर के ही फिट हो गए, उसके बिना ही फिट हो गए वो। तो ये हुआ कैसे, अगर ध्यान से देखें तो जो पहले वाला केस था मेरे पास जिसमें वो रेड स्क्वायर ऐड था, उसके अंदर कहीं भी गैप नहीं दिख रहा था मुझे, मुझे कहीं भी गैप नहीं दिखा था किसी भी कोने पर। लेकिन जब मैंने उसका दूसरा केस किया, जब मैंने वो स्क्वायर सेंटर वाला हटाया, उसके बाद जो मैंने उनको रोटेट करके दोबारा से फिट किया है, उसके बाद मैं देखूँगा कि उसमें कहीं कहीं पे मुझे गैप्स दिख रहे हैं, मुझे कहीं कहीं पे गैप्स दिखेंगे।
तो अब उन गैप्स में तो मैं भर नहीं सकता स्क्वायर को, वो जो छोटा वाला स्क्वायर है, लेकिन मैं एक काम कर सकता हूँ यहाँ पे, अगर मैं उन सारे गैप्स का जो एरिया है वो निकालूँ तो वो एग्जैक्टली उसी छोटे वाले स्क्वायर के इक्वल आएगा, जो कि मेरे रोटेशन वाले केस में उसमें फिट आ जा रहा है। यही इसके पीछे का रीज़न है कि जो गैप्स गैप्स बच रहे हैं उसमें, उन गैप्स को अगर मैं सम अप कर दूँ तो वो उस छोटे वाले स्क्वायर के इक्वल आ जाएगा, जो कि उसमें फिट हो जाएगा। तो यही थी आज की वीडियो। तो और भी ऐसी सरप्राइज होने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ में जुड़े रहिए और लोगों को भी जोड़िए। Thanks for watching.